दोस्तों, जब भी आप घर के छज्जे में बीम देते हैं, जैसे कि आप स्लैब कास्टिंग करते हैं तो स्लैब कभी-कभी हमें घर के फ्रंट में भी आगे बढ़ानी होती है, चाहे वो बालकनी के लिए दे रहे हैं या साइड में आप छज्जे निकाल रहे हैं, तो उसमें जो आप बीम देते हैं उसकी सरिया बांधते समय और हमें क्या बात ध्यान रखनी है ताकि वो बीम ज़्यादा से ज़्यादा लोड को ले पाए। अक्सर कुछ लोग जो बीम देते हैं बहुत ही मामूली सा बीम दे देते हैं और उसके बावजूद भी स्लैब में या छज्जे में क्रैक देखने की संभावना होती है। अक्सर मैंने साइडें ऐसी देखी हैं जहाँ पे स्लैब जो है बीम देने के बाद भी छज्जा आगे झुक जाता है। तो क्या बातें ध्यान रखनी है वो आप अगर समझ लेते हैं और अपनी साइट पे उसको ध्यान में रख के करा लेते हैं तो फिर आने वाली जो समस्या है वो आपको देखने को नहीं मिलेगी। पहले मैं यहाँ पे कहूँगा सरिये को लेके, देखिए जो आपका छज्जे में बीम दिया जाता है उसकी सरिया थोड़ी सी आप हायर रखें तो ठीक रहेगा। ऐसा नहीं है कि आप उसको दस एम एम बारह एम एम से ही काम चला रहे हैं। मैं कहूँगा कि आप उसमें सोलह बीस एम एम या पच्चीस एम एम तो रखें, मतलब सोलह एम एम की तो आपको रखनी ही चाहिए सरिया। अब ये सरिया जो है आपको देनी किस तरीके से होती है, अब जैसे कि आप मानते हैं कि बीम में टॉप में सरिया दी जाती है, बॉटम में सरिया दी जाती है और साइड में भी सरिया दी जाती है। साइड में सरिया तब दी जाती है जब आपकी बीम की जो डेप्थ है, जो साइज है वो काफ़ी ज़्यादा या लेंथ जो डेप्थ होती है उसकी थोड़ी ज़्यादा होती है। अब जैसे कि आप यहाँ ही देख लीजिए, ये भी एक छज्जे का ही बीम दिया जा रहा है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो इस बीम में सरिया आप जो देखेंगे वो काफ़ी ज़्यादा है, मतलब क्योंकि ये इसके डिज़ाइन के पर्पज़ से है, क्योंकि इस पर लोड काफ़ी ज़्यादा आने वाला है तो इसलिए उस, इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है। हो सकता है कि आपका कोई ज़्यादा हैवी स्ट्रक्चर ना हो, तो यहाँ पे हैवी स्ट्रक्चर हो तो आप इसकी ज़रूर सरिया देख के घबराना मत, बट मैं आपको कॉन्सेप्ट समझाना चाह रहा हूँ। अगर मान लीजिए सोलह एम एम की सरिया और बीस एम एम की सरिया है आपकी, तो हम नॉर्मली बीम में क्या करते हैं कि नीचे हमारी सरिया जो होती है वो मोटी दी जाती है और ऊपर टॉप में थोड़ी कम दी जाती है अगर आपकी दो डिफरेंट डाया की सरिया है। लेकिन आपका Cantilever beam में या छज्जे में जो आप बीम देते हैं उसका जो सरिया है वो चेंज हो जाता है, उसमें उल्टा होता है, यानी कि ऊपर जो देगा देंगे आप उसमें मोटी सरिया देनी है अगर आपके पास दो डिफरेंट डाया की सरिया है। अगर आपके पास सोलह एम एम की है तो वो नीचे और बीस एम एम की है तो वो टॉप में, और अगर दोनों सेम है तो फिर कोई बात ही नहीं है। बात यहाँ पे ये हो रही है कि अगर आपको दो सरिया डिफरेंट डाया की तो आपको कम डाया की सरिया कहाँ देनी है और जो हायर डाया की सरिया वो कहाँ देनी है, तो आप समझ गए होंगे। दूसरा आप ये भी देखिए कि यहाँ पे आपको स्टीरअप जो दिख रहे हैं, यानी जो रिंग दिख रहे हैं, आप नॉर्मली बीम में जो रिंग होते हैं वो उसके हुक ऊपर दिए जाते हैं, लेकिन Cantilever beam में उल्टा हो जाता है। आप देखो यहाँ भी हुक नहीं है और दोनों साइड में हुक नहीं है, क्योंकि वो हुक आपके नीचे पहुँच गए हैं, यानी कि वो उल्टा करना होता है। अब ये करना क्या होता है, जब आपका कैंटिलीवर पे लोड आता है तो जब ये जो इसका जो फेलियर शेप होती है वो ऊपर से डाउन के फॉर्म में होती है। तो अगर ऊपर के हम अगर सरिया ज़्यादा देंगे तभी वो उसको वेयर कर पाएगा, उसकी जो कैपेसिटी उसको लोड को रजिस्ट कर पाएगा। और नॉर्मली जो हमारा कैंटिल कंटिन्यूस बीम या सिंपली सपोर्टेड बीम होता है जो आप देखते हैं, वो हमारे घर के अंदर जो आप देखते हैं वो बेसिकली नीचे की साइड में फेल होता है, ठीक है, कर्व फॉर्म में। तो उसमें क्या होता है वो हैगिंग होती है, तो उसमें क्या होता है कि जो सरिया होती है वो नीचे ज़्यादा दी जाती है। तो ये आपको क्लियर हुआ।
अभी अगर मैं बोलूँ तो स्टीरअप की बात कर लेते हैं। जो स्टीरअप दिए जाते हैं बीम में, इनकी जो दूरी है आपको वो Cantilever beam की, उसमें जो सरिये की और जो हमारे जो छल्ले या प्रोवाइड किए जाते हैं स्टीरअप, उसकी दूरी भी कम रखनी होती है। वो कितनी रखनी होती है, आप चार इंची, पाँच इंची या छः इंची, ज़्यादा दूरी आपको नहीं रखने की ज़रूरत होती है। अभी इस बीम की डेप्थ की बात कर लें, यानी कि बीम की जो गहराई है वो कितनी रखें। देखिए जो छज्जा है या जो आपकी जो चौड़ाई है पूरे इसकी छज्जे की, अगर मान लीजिए जितनी भी फिट उसकी दूरी है, वो बीस फिट का छज्जा है, तीस फिट का छज्जा है, तो उसमें जो आप जितनी दूरी पे बीम दे रहे हैं, जैसे मैं तो कहूँगा कि बारह फीट की दूरी पे ही आपको एक बीम और देना चाहिए। अगर ज़्यादा दूरी है तो उसकी बारह इंची से कम आपको डेप्थ नहीं करनी चाहिए, ये भी आपको ध्यान रखना है। कुछ लोग नॉर्मली बीम दे देते हैं, लेकिन कुछ लोग स्लोप में प्रोवाइड करते हैं। स्लोप में क्या थोड़ा टेपर में प्रोवाइड करना होता है, और वो आपको मैं भी रिकमेंड करूँगा कि टेपर में अगर बीम आप देते हैं छज्जे का तो वो काफ़ी ठीक रहता है। तो ये बातें अगर आप छज्जे में बीम देते समय या सरिया देते समय अगर ध्यान रख लेते हैं तो आपको काफ़ी सारी जो चीज़ें समझ में आ गई होंगी और उससे स्ट्रेंथ भी आपको ज़्यादा मिलेगी। तो वीडियो अच्छी लगे इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। छज्जे में बीम देते समय ये बातें आप ज़रूर ध्यान रखें ताकि आप उसमें कोई गलती ना करें। Thank you for watching video.